नमस्कार मित्रों, एरोबिक्स के खोजकर्ता के विषय में एक क्वेरी आई है, एडवर्ड हिचकॉक या डॉक्टर केनेथ कूपर, दोनों के अंदर आपको पिछले वीडियो के अंदर कंट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है। तो देखिए, मैं स्पष्ट कर देता हूं कि एडवर्ड हिचकॉक का क्या योगदान रहा शारीरिक शिक्षा में और केनेथ कूपर का क्या योगदान रहा शारीरिक शिक्षा के अंदर। साथ ही एरोबिक्स के खोजकर्ता कौन थे यह स्पष्ट कर देता हूं। लेकिन 3 दिन के अंतराल के बाद पुनः आज हम शाम को लाइव टेस्ट शुरू कर रहे हैं। लगातार त्योहार का मौसम चल रहा था, उसमें आप भी डिस्टर्ब होते, मैं भी डिस्टर्ब होता, इसलिए 3 दिन से कोई भी टेस्ट लाइव नहीं हो पा रहा था। आज शाम को 7 बजे पुनः लाइव टेस्ट के अंदर जुड़िएगा, लेकिन आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, आज का टेस्ट 7:30 बजे नहीं होगा, शाम को 7 बजे, 7 o'clock, 7 बजे आप लोग लाइव टेस्ट के अंदर जुड़े। तो देखिए, एडवर्ड हिचकॉक कौन थे? एडवर्ड हिचकॉक को यूएसए का पहला शारीरिक शिक्षा का कॉलेज शिक्षक होने का दर्जा प्राप्त है। एडवर्ड हिचकॉक ने सार्जेंट से प्रभावित होकर वर्गीकरण की, जो हम कहते हैं शारीरिक शिक्षा में वर्गीकरण और मापन की जो पद्धतियां थी, सबसे पहले हिचकॉक ने वर्गीकरण की पद्धतियां जो है वह प्रतिपादित करी थी, सार्जेंट के वर्गीकरण से प्रतिपादित या उत्प्रेरित होकर। हिचकॉक का योगदान कहीं भी शारीरिक शिक्षा के व्यायाम, शारीरिक शिक्षा की गतिविधियों से नहीं है, पूर्णतः वर्गीकरण की पद्धतियों से संबंधित है, जिसके बारे में मैं विस्तार से एक लेक्चर और बनाऊंगा। एरोबिक्स के खोजकर्ता होने का श्रेय डॉक्टर केनेथ कूपर को है। जैसा कि आपको पता है, मैंने अभी बताया, हिचकॉक 1870s के दौर में आए। सन 1920 के आसपास जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो गया था पूरे विश्व के अंदर, 6-7 साल लंबा चलने के बाद, तो विश्व की अधिकतर सेनाओं ने यह कार्य करना शुरू किया कि किस तरह से हमारे देश के सैनिकों को हम लोग ज्यादा स्ट्रेंथ, इंड्योरेंस से फुलफिल बना सके, क्योंकि वह दौर युद्धों का दौर था। पहले विश्व युद्ध की शुरुआत के साथ पूरे विश्व में विश्व दो धड़ों के अंदर बढ़ गया था, धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र। तो यूएस की आर्मी उस वक्त भी बड़ी पावरफुल थी, यूएस की आर्मी उस वक्त भी अपने सैनिकों के ऊपर प्रयोग करती थी। तो ऐसा ही टास्क उन्होंने अपने देश के साइकोलॉजिस्ट को, स्पोर्ट्स फिजियोलॉजिस्ट को और स्पोर्ट्स मेडिसिन के डॉक्टर्स को, साथ ही खेल विशेषज्ञों को भी सौंपा कि किस तरह से हम देश की सेना के ऊपर काम कर सकें। तो इस तरह से जब काम शुरू हुआ तो एवी हिल नाम के एक व्यक्ति आए, जिन्होंने पहली बार physiology की एक साइंटिफिक टर्म दी, जिसको ऑक्सीजन डेप्थ कहकर प्रतिपादित किया गया। Second wind, oxygen depth, stitch inside, ये सभी टर्म्स उसी वक्त खोजी गई। बहुत से फौजी दौड़ते वक्त साइड में दर्द महसूस करते थे, बहुत से यहाँ हृदय के आसपास ऐसा महसूस करते थे कि धक्का लगा हुआ है। तो second wind, stitch inside, oxygen depth, यह सारी टर्म्स तब खोजी गई। इन्हीं सारे कार्यों से प्रतिपादित होकर यूएस एयरफोर्स के एक डॉक्टर, डॉक्टर केनेथ कूपर ने अपने सैनिकों के ऊपर एक प्रयोग किया और लंबे लंबे समय तक धीमी गति के व्यायाम कराए, डांस जैसे व्यायाम, रिदम जैसे व्यायाम, और इस तरह से उन्होंने रिदमिक एक्टिविटीज की खोज करी, तालबद्ध लयात्मक क्रियाएं जिसमें सैनिकों को आप डांस करा सके, सैनिकों को आप मांस पीटी करा सके, वो बोर भी नहीं हो। इस तरह से पहली बार रिदमिक एक्टिविटीज की खोज की गई। रिदमिक एक्टिविटीज को ही डॉक्टर केनेथ कूपर ने एरोबिक एक्टिविटीज कहकर प्रतिपादित किया। 1968 में उन्होंने एरोबिक्स नाम की एक पुस्तक लिखी जिसने पूरे विश्व में धूम मचा दी। उसमें एरोबिक एक्टिविटीज को एरोबिक्स के वे में करने के, तालबद्ध तरीके से करने के, रिदमिक व्यायाम के रूप में करने के बहुत सारे तरीके दिए गए और वह पुस्तक पूरे विश्व में बहुत प्रचलित हुई। और डॉक्टर केनेथ कूपर ने पुलिस पॉटन, कर्नल पुलिस पॉटन नाम के व्यक्ति थे जिनके साथ इस पर और आगे काम किया। लेकिन मूल रूप से जो खोजकर्ता माना जाता है एरोबिक एक्टिविटीज का या एरोबिक्स का, उन्हें डॉक्टर केनेथ कूपर के नाम से जाना जाता है।